किताबों में लिखा है लोगों से सना है किताबों में लिखा है सबने यही कहा है सबने यही कहा है प्यार करने वाले कभी डरते नहीं हो डरते नहीं जो डरते हैं वो प्यार करते नहीं काहानी तेरी मेरी तेरी मेरी काहारी कभी उड़ती महक कभी गीली फिजा कभी पाक दुवां कभी दूप कड़क, कभी चाओ नरम, कभी सर्द हवां तेरी मेरी, तेरी मेरी, तेरी मेरी काहारी तेरी मेरी चाहारी मेरी पाक पाक दुवां सबस्सराइब के लिए फिल्म के लिए क्या सोचे थे इतना प्राइब आखा रिसपॉंस आप लोगों का, कि globally, पूरे वर्ल्ड का number one गाना सिनोरिटा को भी बीट करके पिछले हफते तेरी मेरी कहानी number one हो गया है वो आप लोगों के प्यार की वज़े से हुआ है इतना प्यार जो आप लोगों ने happy, hardy here को, तेरी मेरी कहानी को गानु जी को, मुझ को, वो दिया है, वो कहीं न कहीं बस एक आशिरवाद है आप लोगों का कि ये गाना इस तरह से लोगों को पसंद आया तो मैं यही कहूंगा कि बस ये एक चमतकार है ये उपर वाले का आशिरवाद है otherwise इतने कम समय में इतना बड़ा global hit तो बहुत मुश्किल से होता है Thank you very much अपर तो भी सोचा था कि कुछ सेमरीटर को बीट करना नहमुर्किन सा हो गया था इस तरह के हम बोल सकते हैं लेकिन यह हो चुका है, हम बोल सकते हैं ये सोचा ही नहीं था कि बस ऐसा लगा कि एक अच्छा गाना एक अच्छी आवाज बस वो दिल से एक आवाज आई जब वो सूपरस्टार सिंगर के सेट पे आई कि रानु जी इस आलाप को इस गाने को बहुत अच्छा गा सकेंगी तो ज़्यादा कुछ नहीं सोचा यहीं लगा कि बस कहीं न कहीं यह उस composition के लिए correct है उन्हें हमने इस्टूडियो पे बुलाया और फिर उसका making जैसे ही मैंने अपने Instagram पे डाला वो कहीं कुछ और ही हो गया तो लोगों ने इतना share किया उसके लिए मैं शुकर गजार हूँ आप लोग सब का और इतना प्यार देनी के लिए तो यहीं सोचके नहीं किया जा सकता हमने हैपी आड़ी हीर में एक जो strategy बनाई थी कि म्यूजिक इस फिल्म का पहले release होगा और आजकल म्यूजिक release से पहले hit नहीं होता बेले ट्रेलर आता एक दो गाने आते और release के बाद फिल्मों का म्यूजिक या तो चलता है या नहीं चलता तो हैपी आड़ी हीर एक प्यॉर लव स्टोरी है और वो लव स्टोरी के साथ कहीं न कहीं म्यूजिक का होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि देखते वक्त फिल्म को आप कनेक्ट कर पाएंगे जब एक लव स्टोरी के साथ उसका म्यूजिक उसके आलाप उसके जो बैग्राउंड स्कोर है उसके गाने के एक एक वर्ड्स है उसे आप कनेक्ट करें जैसे तेरे नाम में होता था या जैसे दिले के मानता नहीं में, साजन में, 90's की फिल्मों में होता था तो आजकल बहुत content आता है तो कहीं न कहीं music release के बाद होता है लेकिन फिल्म को वो connectivity नहीं मिल पाती और मेरी ये as an actor दस्वी फिल्म है तो कहीं न कहीं न कहीं this was my first love story तो उस love story को connect करने के लिए मैंने वाशु जी की डॉटर दीपशिखा जी जो फिल्म को produce कर रही है कुमार जी जो music company है उनको request की कि ये picture का music पहले आया और trailer बाद में आया ताकि music release से पहले blockbuster हो सके तो ये automatic music film को एक बहुत बड़ी connectivity देगा लेकिन ये strategy wrong भी जा सकती थी कहीं न कहीं तो वो मैं बहुत शुक्र गुजारूं आप लोगों का कि ये अपने आप में जो risk हमने लिया कि music पहले आएगा फिल्म से वो इतना बड़ा hit release से पहले शायद ही किसी film का हुआ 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 पिछली बार आशिकी का हुआ था बहुत साल पहले चार-पांट साल पहले तो वो चीज जो हुई और अभी गानुजी के साथ हमने दूसरा गाना किया है आदत उसके बाद वो बहुत ही खुबसूरत हुआ है उसके बाद आशिकी का recreation है एक TikTok नाम का गाना है जो बहुत ही जबदद गाना है और उसके बाद एक गाना है हमारा कह रही है नस्ती की आफासले है अभी धर्मिया तो ये गाने जब भार आएंगे फिर रीमिक्स आएंगे सारे गानों के रीमिक्स वीडियोस है फिर mash-up आएगा और उसके बाद जाकर trailer आएगा जिसमें release date announce होगी तो ये overall पहले होता था 3-4 महिने पहले music आता था और फिर picture का trailer आके picture आती थी तो trailer के बाद release date आजाएगी और उसके बाद हम release कर देंगे लेकिन music release से पहले hit करने की जो strategy थी वो बहुत different थी आज एक case study थी और वो इस कदर रंग ला रही है उसमें मेरा कोई योगदान नहीं है वो सिर्फ आप लोगों का आशरवाद है रानु जी की किस्मत है एक लोगों का जो आशरवाद है और मेरी पूरी team का support है जिनने मुझे जिस तरह से मुझे ये strategy को implement करने दिया और आप लोगों का प्यार है कि इसके music को इतना globally head बना दिया अब इस film को देखने का जो love story का connect होगा वो बहुत अच्छा होगा बिकुस ये film as an actor मेरी वो कोशिश है कि as an actor आपको बहुत बड़ा re-invention मिले हमेश as an actor मेरी दसवी film है as an actor और मैं वो Friday की तलाश में हूँ जो हर actor की जिंदगी में एक वक्त आता है मेरी Zanjeeer या मेरी Kabheer Singh happy RD here हो जो मैं दुआ करता हूँ क्योंकि उतनी महनत हुई है एक re-invention है जो complete transformation है मेरी दस फिल्मे as an actor में दो-तीन फिल्में चली है but as an actor I'm at ground zero level and if I want to come there I have to work very hard and which we've tried to तो एक तीन बजे जब फिल्म विलीज होगी तो आपको एक बहुत नया कनेक्ट मिलेगा इस फिल्मे एक नया हमेश मिलेगा in terms of performance तो वही प्यार की दास्तान तेरे मेरी कहानी के जरिये सारे गानों के जरिये happy hardy here में आपको नजर आएगी तो आप क्या कहने चाहेंगे अब क्या फिल हो रहा है उतना अच्छा response लोगों के तो मिल रहा है इंटरेशन बोला जाता आपको इंटरनेट का क्या कहने चाहेंगे डानी के तो मैंने उनका सुपड़ी आधा करती हूं जर्मनने मुज़ बानाए उनकी और अवको से तो अपकोस काय decía 내 लाइंगे तो भी मैं गाप है जो निया गाना उनने सिखाए तो मैं जानती नहीं थी मगर उन्होंने सिखाया, तभी मैं गा सकी और पहला गाना इन्होंने तीन से तीन से चार गंटे में पहले गा लिया पहली बार हेड़फोन के साथ उनका कनेक्शन बन रहा था तो थोड़ा टाइम लगा, लेकिन बहुत करेक्ट, बहुत अच्छा गाया पर दूसरा गाना, आदत जो अभी आ रहा है वो इससे अच्छा है और मैं आपको कह रहा हूँ, वो दो गंटे में गाया है वो अलाप ही दिया, अलाप अभी आया है, अब मैं उसका मेकिंग बहुत जल्दी लोगों के सामने लाऊंगा और फिर वो गाना आएगा आदत, बहुत खुबसूरत गाया है और आशिकी तो और भी जल्दी हुआ, तो अब उनका पिक अप सेंस एक प्रोफेशनल की तरह हो गया है और वो ट्रेनिंग लेसंस भी ले रही है, मेरे डाड भी जिन्नोंने मुझे सिखाया, वो उनको टिप्स देने वाले हैं और आगे मैं चाहता हूँ बस इनको आगे लेके जाहिए, प्यार दीजे इनको क्योंकि कोई भी फैमिली में से जब एक आर्टिस्ट, एक टैलेंट भाहर निकलता है तो करोड़ों लोगों को इंस्पिरेशन मिलती है कि उमीद नहीं चोड़नी चाहिए, महनत करते रहना चाहिए, कौन सा दिन कब उपरवाला आप पे महर्बान हो जाए पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है जो मुझे लगा कि बहुत बहुत थी जबरदस्त कभी न कभी कोई न कोई आता है अगर आप बस मेहनत करते रहे हैं मैं उनके साथ गाने के लिए तो मेरी एक स्वाब क्या बोलता है इंगलिस में बोलता है इंदी में क्या बोलता है वो मैंने सोची मगर उनके उपर तो हमारे जो हमें बनाया वो उनका महरवनी उनने जिस तरह से उनको चलाया डिरेक्शन किया है तो उनकी जरिये ये मुझे मिला तो इस बात के तो मुझे गर्वा है और टैलेंट थी और वो सब उपर वाले का करिश्मा है सच मुझ जो पूरा जब मैं तेरी मेरी कहानी के लिए इस हैपी हाड़ी इ अब वाले का तो इस बात करेंगे जो आवाज चाहिए थी वो उसी मोमेंट पर जब टाइम हो गया था रिलीस का तब सुपरस्टार सिंगर में मैं जब जच कर रहा हूं और सामने वो आती है और वो एक प्यार का नगमग आती है और मुझे लगता है कि बिल्कुल ये करेक् में सोशल मीडिया बहुत ही लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस कर सकता है पस आपकी नियत सही होनी चाहिए और नियत में बरकत है मैं हमेशा मानता हूं तो उसमें डेफिनिटली बहुत जादा आप लोगों का योगदान है जिनोंने ग्लोबली एक ही साथ में कुछी में इसको कहां से कहां पहुचा दिया तो मैं बहुत दिल से शुक्र गजादा हूं आतिंद्र चौकरवर्ती के बारे में कहां किने चाहेंगे आप रेल्वेस्टिशन के बात जब करते हैं तो उन्होंने अगर वीडियो ना करने का इरादर रखते तो साइद ये भी साइद की बात है ये नहीं हो सकता था साइद कीकि मैं बोंब्या आने के लिए मैं प्लेन में आई तो मैं मुझे आने का जो दिल था या फिर मैं सोच रही थी कि मैं आऊंगी तभी न शही WWE मह आओंगी बॉम्मे मैं तो रह चुकी हूँ मगर फिर भी जब मैं एक सिंगार की हैसे अपसे मैं आना चाहा, तब मैं सोचने लगी थी मैं आओंगी, लेकिन कब आओंगी ये मुझे नहीं पता था लोगुन आपको अलता मंगेश के क्या वाइस में कंपेड़ दिया, क्या फिल हो रहा था, क्या कहने चाहें दिया जी क्योंकि मैंने जितना गाना गाया पहले, क्योंकि जैसे कि शोर पिक्चर तो उनहीं का आवास तो उनकी है, तो उनकी आवाज से मैंने गाना गाया, उनकी आवाज, मतलब आवाज जैसे कि वो जिस तरह से गाया उनका, उसका गाने जितना भी था पुराना, जो मैंने गाय औल्ड गान, तो सभी तो लखला मंगिस करती है, तो उनने है को राइट effective को चेनी पहलता हो कि हैमत जी जो था वो भी लणटा-जी को कुछ बंगला था, उनको बंगला नहीं मालम था, वो तो यहां का महरा Actrian है लता जी तो मंगिशकर तो उनको भी बंगलाया में जाके शिखना पड़ा था लेकिन वो उसने कोई मतलब एराग एरा कोई इंसान से नहीं से नहीं सिखा वेलके वो वहां का है मन जी जिसका नाम वो भी एक रेडियो आटिस्ट उनके पास से उनने शिखा लता जी ने बेंग तो उसके हिसाब से उसके आवज सचमच खोबी बहुत खोब है जैसके हीरो पिक्चर हीरो पिक्चर में वो गाना है गाना डुएट है वो पिक्चर